Welcome back to my channel. एक बार फिर से स्वागत है आपका hindipregnancycorner में एक नई वीडियो के साथ, एक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। उम्मीद है आपको हमारी और वीडियोस की तरह आज की ये वीडियो भी पसंद आएगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और share करना मत भूलिएगा। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं ovulation के बारे में। Ovulation होता क्या है ये तो मैं अपनी बहुत सारी वीडियोस में आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ। शॉर्ट में आपको बता देती हूँ कि ovulation वो पीरियड होता है जिसमें आपके प्रेगनेंसी होने के, यानी कि बच्चा कंसीव करने के चांसेस पूरे महीने में सबसे ज़्यादा इन तीन दिनों में होते हैं। और ये तीन दिन कौन से होते हैं और क्या होता है इन तीन दिनों में, जैसे कि आपको पता ही है कि हर महीने औरत की ओवरी जो है एक एग रिलीज करती है और उस एग रिलीज करने के प्रोसेस को ovulation कहा जाता है। Ovulation अगर आपका पीरियड साइकिल 28 दिन का है तो नॉर्मली पीरियड के फर्स्ट डे से चौदहवें दिन जो है आपका ovulation स्टार्ट हो जाता है। लेकिन सबके पीरियड्स रेगुलर नहीं होते। कुछ महिलाओं का पीरियड साइकिल 28 दिन का होता है, कुछ का उनतीस दिन का, कुछ का 30, 31 और कई लोगों को 20-25 दिन के बाद भी पीरियड्स आ जाते हैं। तो ऐसे हालात में आप ovulation को ट्रैक कैसे करेंगी? आप ovulation kit यूज़ कर सकती हैं, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन हर महिला के पास ovulation kit जो है उपलब्ध नहीं रहती। हर महिला ovulation kit हर महीने नहीं खरीद सकती। तो इसलिए आज की इस वीडियो में मैं आपको 10 ऐसे साइन एंड सिम्टम्स बताने जा रही हूँ जिनको समझ के, जिनको ध्यान रख के आप जान सकते हैं आपके महीने के ovulation डेज को। जैसे ही आप ये साइन एंड सिम्टम्स अपने अंदर देखती हैं तो आप ये समझ जाइए कि आपका ovulation पीरियड स्टार्ट हो चुका है। अगर तो आप बच्चा कंसीव करना चाहती हैं तो इन ovulation के दिनों में आप एक दूसरे के करीब आइए, लेकिन अगर आप बच्चा कंसीव नहीं करना चाहती हैं तो ovulation के दिनों में एक दूसरे से दूर रहिए। तो ये हर तरह की महिला के लिए जानना बहुत ज़रूरी है कि कब होता है ovulation और कौन से होते हैं इसके साइन एंड सिम्टम्स, चाहे महिला ने कंसीव करना है या फिर महिला ने प्रेगनेंसी से दूर रहना है। दोनों प्रकार की महिलाओं और आदमियों के लिए ये पीरियड के बारे में जानना, यानी कि ovulation पीरियड के बारे में जानना बहुत ही ज़रूरी है। तो कौन से हैं ये 10 साइन एंड सिम्टम्स, वीडियो को करते हैं स्टार्ट। और जो सबसे पहला साइन है वो है आपको ovulation पीरियड स्टार्ट होता है तो आपकी बॉडी का टेम्परेचर एकदम से बढ़ जाता है। आपको पहले बिल्कुल अपना टेम्परेचर नॉर्मल लग रहा था, लेकिन अचानक से ऐसा लग रहा है कि आपको फीवर हो गया है, जहाँ आपका बीपी हाई हो गया है, जहाँ ऐसे कुछ सिम्टम्स अगर आपको नज़र आने लग रहे हैं तो समझिए कि ये आपका ovulation पीरियड स्टार्ट हो चुका है। प्रोजेस्टेरोन हार्मोन के कारण आपकी बॉडी का टेम्परेचर बढ़ना शुरू हो जाता है और ये हार्मोन जो है सिर्फ ovulation के दिनों में ही बॉडी के अंदर विकसित होता है।
जब आपकी ओवरी एग रिलीज करती है तो ये हार्मोन काफ़ी हाई पोजीशन में पहुंच जाता है और उसकी वजह से आपकी बॉडी एकदम से गर्म रहनी शुरू हो जाती है। दूसरा जो सिम्टम है ovulation स्टार्ट होने का वो है अजीब प्रकार की गंध महसूस करना। जी हाँ, अगर आपको किसी भी अच्छी चीज़ से भी गंदी स्मेल आ रही है, आपको अपने आसपास से अचानक से अजीब अजीब स्मेल आनी स्टार्ट हो जाती है, आपको अपने आप में ऐसे फील हो रहा है जैसे आपको आसपास से या अपने आप से अजीब सी गंध आ रही है, अजीब सी स्मेल आ रही है, तो समझिए ये आपका ovulation पीरियड चल रहा है, क्योंकि ovulation दिनों में बहुत सी महिलाओं के साथ ये होता है। तीसरा जो सिम्टम होता है ovulation स्टार्ट हो चुका है ये जानने का, वो है स्पॉटिंग होना। कुछ महिलाओं को, जी हाँ कुछ महिलाओं को, क्योंकि ये बहुत कम महिलाओं को होता है, ज़्यादातर महिलाओं को ये इशू नहीं होता, लेकिन कुछ महिलाओं को ग्रीन या ब्राउन डिस्चार्ज की हल्की स्पॉटिंग स्टार्ट हो जाती है ovulation के दिनों में। अगर अचानक से आप बिल्कुल ठीक थी लेकिन आपको हल्की ग्रीन या फिर हल्की ब्राउन डिस्चार्ज स्पॉट्स के रूप में होने शुरू हो गए हैं तो आप ये समझ लीजिए कि आपका ovulation पीरियड स्टार्ट हो गया है। लेकिन ये हर महिला के साथ नहीं होता, बहुत ही कम महिलाओं के साथ ये सिम्टम होता है। जो सिम्टम होता है ovulation स्टार्ट हो चुका है इस बात की जानकारी देने के लिए, वो होता है आपकी सर्विक्स का मुंह एकदम से ज़्यादा ओपन हो जाता है। ये तो वैसे सिर्फ डॉक्टर ही जान सकते हैं, लेकिन अगर आप घर पे भी जानना चाहते हैं तो डॉक्टरी तरीके से हाथ से चेक कर सकते हैं कि अगर आपकी सर्विक्स का मुंह आपको ज़्यादा ओपन फील हो रहा है तो आप ये समझ सकते हैं कि आपका ovulation पीरियड स्टार्ट हो गया है। और ये हर एक के केस में होता ही है। 99% महिलाओं के केस में सर्विक्स का मुंह ज़्यादा ओपन हो जाता है जब उनका ovulation पीरियड चलता है। पांच पे है जी मचलना और सर दर्द होना। जैसे कि मैंने पहले भी बताया कि जब आपका ovulation पीरियड चल रहा होता है तो आपको अजीब किस्म की गंध महसूस होनी शुरू हो जाती है आपके आसपास से और आपकी कई बार खुद की बॉडी से भी। आप बिल्कुल फ्रेश हैं, आप नहाई धोई हैं, इसके बावजूद आपको अपने आप से एक अजीब सी गंध महसूस हो सकती है और इस वजह से काफ़ी महिलाओं को उल्टी आने की, वोमिटिंग होने की या जी मचलाने की शिकायत भी होती है। सर दर्द काफ़ी महिलाओं को होता है ovulation के दौरान, लेकिन ये भी हर एक के केस में नहीं होता। सिर्फ जी मचलाना और सर दर्द होना ही नहीं, आप काफ़ी ज़्यादा थकान भी महसूस कर सकती हैं ovulation के दिनों में। छह पे है म्यूकस में परिवर्तन, वाइट डिस्चार्ज जो अक्सर ovulation के दौरान होता है। अगर आपको गाढ़े रंग का और थिक वाइट डिस्चार्ज जो है दिखना शुरू हो गया है, आपकी वेजिना से आना स्टार्ट हो गया है ऐसा डिस्चार्ज, तो ये बहुत ही बड़ा सिम्टम माना जाता है ovulation पीरियड स्टार्ट होने का। और ये म्यूकस हमेशा वाइट कलर का ही होता है, वाइट डिस्चार्ज ही होता है।
कई बार ये वाइट डिस्चार्ज आपको ओवुलेशन स्टार्ट होने से एक दिन पहले ही आना स्टार्ट हो जाता है, तो ये आपको साइन देना शुरू कर देता है कि आपका ओवुलेशन पीरियड बिल्कुल करीब आ गया है। नंबर सात पे है स्तनों में यानी कि ब्रेस्ट में बहुत ज़्यादा संवेदनशीलता महसूस होना। आपकी जो ब्रेस्ट है ओवुलेशन के दिनों में बहुत ही ज़्यादा पेनफुल और सेंसिटिव हो जाती है। अगर आप ब्रेस्ट फीड करवाती हैं तो आपको खुद को ये चीज़ बहुत ज़्यादा महसूस होती है ओवुलेशन के दिनों में, आप बहुत ज़्यादा पेनफुल फील करती हैं। लेकिन अगर आप ब्रेस्ट फीड नहीं भी करवाती हैं तब भी आपको अपनी ब्रेस्ट काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव महसूस होने लगे तो ये साइन है ओवुलेशन पीरियड स्टार्ट होने का। आठवां जो साइन है वो है क्रैम्प्स होना। जी हाँ, अक्सर बहुत सी महिलाओं को फर्टाइल के दिनों में आप पेट के निचले हिस्से में क्रैम्प्स महसूस होते हैं। अगर आपको पेट के निचले हिस्से में अचानक से क्रैम्प्स महसूस होने शुरू हो गए हैं, हल्का हल्का दर्द महसूस होना शुरू हो गया है, तो ये साइन है आपके ओवुलेशन के स्टार्ट होने का। ऐसे ही आपका ओवुलेशन ख़त्म हो जाता है, ये हल्के हल्के क्रैम्प्स भी अपने आप ही साथ ही ख़त्म हो जाते हैं और ये सिर्फ ओवुलेशन के टाइम पे ही आपको महसूस होते हैं। नंबर नौ पे जो सिम्टम है, अगर आपको अचानक से ज़्यादा गीलापन महसूस होना स्टार्ट हो जाता है अपने प्राइवेट पार्ट में, तो ये साइन है ओवुलेशन का, क्योंकि हल्का वाइट डिस्चार्ज और हल्का वाइट वाटर जो होता है वो वर्जीना से कॉन्टीन्यूसली बहता रहता है जब ओवुलेशन टाइम होता है, तो उस वजह से गीलापन जो है वो आपको कॉन्टीन्यूसली फील होता है और ये साइन माना जाता है। इनफैक्ट ये साइन होता है ओवुलेशन पीरियड का। नंबर दस पे जो साइन है वो है संबंध बनाने की इच्छा का बढ़ना। जी, ओवुलेशन के दिनों में महिलाओं में संबंध बनाने की इच्छा बढ़ जाती है। ये एक नेचुरल प्रोसेस भी कह सकते हैं, क्योंकि संबंध बनाने की इच्छा बढ़ने की वजह से ही प्रेगनेंसी होगी। ओवुलेशन के दिनों में महिला का शरीर ऐसे हार्मोन प्रोड्यूस करता है जिसकी वजह से जो है रिलेशन बनाने की इच्छा महिलाओं में बढ़ जाती है और ये भी एक बहुत बड़ा साइन होता है ओवुलेशन दिनों के स्टार्ट होने का। इतने सारे साइन एंड सिम्टम्स के बावजूद भी आपको ओवुलेशन की समझ नहीं आ रही है तो आप ovulation kit मार्केट से ले सकती हैं, जिससे आप बहुत ही ईजिली जो है ट्रैक कर सकती हैं अपना ओवुलेशन पीरियड्स। ovulation kit जो होती है ये कोई ज़्यादा कॉस्टली नहीं होती, बिल्कुल जितना प्रेगनेंसी टेस्ट किट जिस रेंज में आती है उसी रेंज में और उसी टाइप में ovulation kit अवेलेबल रहती है मार्केट में। आप वो बाय करके आसानी से अपना ovulation time जो है ट्रैक कर सकते हैं और बच्चे के लिए ट्राई कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो चैनल के साथ जुड़े रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसी और वीडियोस के लिए। मिलते हैं एक और वीडियो के साथ, एक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। आप हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक जो है बायो में दिया हुआ है। तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।